नमस्कार दोस्तों, आज के मैच में ग्रैंड लीग जीतना बहुत ही आसान है क्योंकि दोस्तों आपको एक तरफ जो टीम देखने को मिलेगी वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस की मजबूत टीम जो बैक टू बैक मैचों को विन करके आ रही है दोस्तों, और एक तरफ आपको देखने को मिलेगी बांग्लादेश की टीम जिसका हेड टू हेड रिकॉर्ड बिल्कुल खराब है। रिसेंट परफॉर्मेंस भी दिखाऊंगा दोस्तों, लेकिन आपको यहां पर अगर हेड टू हेड रिकॉर्ड देखोगे बांग्लादेश का तो आपको यह कंफर्म हो जाएगा कि लगभग आपको यही लगेगा कि न्यूजीलैंड की टीम मैच को विन करेगी। कैप्टन भी आपको मिल जाएगा दोस्तों, वॉइस कैप्टन भी मिल जाएगा, लेकिन आज के मैच में जो सबसे बड़ा कारण होगा दोस्तों ट्रंप कार्ड खिलाड़ी का, दो से तीन खिलाड़ी आपको ऐसे मिलेंगे जिनका फैंटेसी सिलेक्शन आप ये लगा लो कि पंद्रह से बीस परसेंट है। अगर पिछले मैच की बात करें दोस्तों, जो इंडिया वर्सेस अफगानिस्तान के बीच में मैच हुआ था, शाहिदी का जो परसेंटेज सिलेक्शन था दस से बारह परसेंट लोगों ने उसको पिक कर रखा था दोस्तों, अस्सी रन बना के गया था, जो कि हमने अपनी स्मॉल लीग टीम में ट्राई कर रखा था। कैप्टन की बात करूं दोस्तों, कैप्टन मेरा पिछले मैच में रोहित शर्मा था, वॉइस कैप्टन दोस्तों जसप्रीत बुमराह था। टीम आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप कल का मैच जाके वहां पर चेक कर सकते हो दोस्तों। इंडिया वर्सेस अफगानिस्तान के बीच में नॉन स्टॉप विन किया था दोस्तों, ग्रैंड लीग टीम में बढ़िया प्रॉफिट किया था। उसी प्रकार से हम आज का मैच कवर करेंगे। और दोस्तों कौन सा खिलाड़ी आपको ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी देखने को मिलेगा, कैप्टन वॉइस कैप्टनसी तो आपको पता लग ही गया होगा कि कौन खिलाड़ी आपको देखने को मिलेगा, लेकिन दोस्तों ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी आज के मैच में इंपॉर्टेंट होंगे। ये दोस्तों न्यूजीलैंड की बात नहीं है, इधर आपको ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी देखने को मिलेंगे बांग्लादेश की टीम से। साकिब अल हसन का परफॉर्मेंस भी दिखाऊंगा, लेकिन दोस्तों ग्रैंड लीग टीमों में मैंने उसको एक दो टीमों में ड्रॉप भी करके रखा है। तो फटाफट से टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना दोस्तों, वीडियो को लाइक करना मत भूलना, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना ताकि लगातार अपडेट आपको इस चैनल से मिलती रहे। तो दोस्तों आज का जो हमारा मैच रहेगा न्यूजीलैंड वर्सेस बांग्लादेश के बीच में वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस का ग्यारहवां ओ डी आई मैच जो खेला जाएगा चिदम्बरम क्रिकेट स्टेडियम चेन्नई की पिच पर तेरह अक्टूबर को दोपहर में दो बजे यह मुकाबला स्टार्ट होगा। तो दोस्तों एक बार पिच के ऊपर नजर मारते हैं कि जो चेन्नई की पिच रिपोर्ट है वो किस प्रकार से काम करेगी, पेसर्स को ज्यादा हेल्प करेगी या फिर स्पिनर्स को ज्यादा हेल्प करेगी या फिर बैटिंग ऑर्डर में ज्यादा हेल्प करेगी। अगर दोस्तों इस पिच पर न्यूजीलैंड की टीम पहले बैटिंग करेगी तो आपका कैप्टन वॉइस कैप्टनसी रविंद्रा प्लस में डेविड कॉनवे होना चाहिए। अगर बांग्लादेश की टीम पहले बैटिंग करती है दोस्तों तो लगभग जो मुझे लगता है आपको दो सौ के करीब भी स्कोर देखने को नहीं मिलेगा। वो दोस्तों आपको इसलिए नहीं मिलेगा कि यहां पर जो तीन सौ से ऊपर टोटल तीन बार ओ डी आई का स्कोर गया है, टोटल तेईस मैचों की बात कर रहा हूं दोस्तों। इस पिच पर अभी तक तेईस ओ डी आई के मैच खेले गए हैं, जिसमें चौदह मैच जो पहले बैटिंग करती है उस टीम ने विन किए हैं, नौ मैच सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने विन किए हैं। एवरेज स्कोर की बात करें तो दो सौ पैंतालीस के करीब आपको एवरेज स्कोर यहां पर देखने को मिलेगा। अगर हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो तीन सौ सैंतीस रन का यहां पर हाईएस्ट स्कोर है और सबसे लोएस्ट स्कोर दोस्तों सत्तर रन के करीब आपको देखने को मिलेगा। अगर स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो दो सौ से नीचे चार बार स्कोर गया है टोटल तेईस मैचों में, और दोस्तों दो सौ से दो सौ पचास के बीच में सात बार स्कोर गया है टोटल तेईस ओ डी आई के मैचों में, और दो सौ पचास और तीन सौ के बीच में नौ बार स्कोर गया है, तीन सौ से ऊपर तीन बार स्कोर गया है। अगर बॉलिंग सेक्शन की बात करें लास्ट के छह मैचों की तो पेसर्स को चौवन विकेटें, स्पिनर्स को यहां पर अट्ठाईस विकेटें मिली है। लेकिन आज के मैच में जो नंबर एक का ट्रम्प खिलाड़ी आपको लगभग ट्रेंट बोल्ट भी मिलेगा, वो इस कैप्टनसी में ट्राई करना है दोस्तों। अगर बांग्लादेश की टीम पहले बैटिंग करती है तो, अगर न्यूजीलैंड की टीम पहले बैटिंग करती है तो फिर आपका कैप्टन वो इस कैप्टनसी अलग होगा, जो आपको वीडियो के अंदर मैं आज के मैच में दोस्तों बताने वाला हूं। उससे पहले दोस्तों अगर आप बढ़िया प्रॉफिट बनाना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको प्ले स्पोर्ट एप्लीकेशन का लिंक मिलेगा। छब्बीस रुपए से उनतीस रुपए से आप ग्रैंड लीग जीत सकते हो दोस्तों। और यहां पर जो कंपटीशन है ना के बराबर है दोस्तों, यहां पर कंपटीशन आपको जीरो परसेंट देखने को मिलेगा। अगर वर्ल्ड कप की बात करें टोटल दस मैच हुए हैं अभी तक और दस के दस मैचों में लोगों ने बहुत ही बढ़िया प्रॉफिट बनाया है दोस्तों इस एप्लीकेशन से। फटाफट से आप डाउनलोड कर लेना, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है। एक रुपए से आप छह हजार रुपए जीत सकते हो। ये ऑफर आपके लिए न्यूजीलैंड वर्सेस बांग्लादेश के मैच में है। और फटाफट से दोस्तों इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना, क्योंकि सबसे बढ़िया जो एप्लीकेशन आपको यही देखने को मिलेगी। इसमें आपको फैंटेसी का ये लगा लो कि कंपटीशन है वो बिल्कुल जीरो परसेंट है। बाकी फैंटेसी में आप हारोगे और इस फैंटेसी में दोस्तों आप विन करके जाओगे। तो फटाफट से इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है दोस्तों। अब बात कर लेते हैं न्यूजीलैंड वर्सेस बांग्लादेश का रिसेंट परफॉर्मेंस के बारे में दोस्तों, जो इस पिच पर खेले गए हैं, क्योंकि यहां पर ये टीम भी शायद अगर कोई मैच मुकाबला खेली होगी तो यहां पर आपको रिकॉर्ड देखने को मिल जाएगा। लेकिन इन दोनों में से इस पिच पर एक भी टीम नहीं खेली है। यहां पर इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के मैच हुए हैं दो हज़ार तेईस में दो मुकाबले, दो मुकाबले दो हज़ार, एक मुकाबला दो हज़ार उन्नीस में, एक मुकाबला दो हज़ार सत्रह में। तो दोस्तों रिसेंट में ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंडिया के बीच में मैच हुआ था, छह विकेटें स्पिनर्स को मिली थी, आठ विकेटें पेसर्स को। ऑस्ट्रेलिया ने टोटल एक सौ निन्यानवे रन बनाए थे। फिर दोस्तों ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंडिया के बीच में एक मुकाबला और हुआ, ग्यारह विकेटें स्पिनर्स को मिली थी, सात विकेटें पेसर्स को, यहां पर भी दो सौ सत्तर का स्कोर बनाया दोस्तों। फिर इंडिया वर्सेस वेस्ट इंडीज के बीच में मैच हुआ, जीरो विकेट स्पिनर्स को, नौ विकेटें पेसर्स को, यहां पर भी जो स्कोर बना दो सौ सतासी के करीब, यहां पर दो सौ इक्यानवे। फिर दोस्तों इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के बीच में मैच हुआ, छह विकेटें यहां पर स्पिनर्स को मिली थी, दस विकेटें पेसर्स को, यहां पर भी स्कोर गया दोस्तों दो सौ इक्यासी के बीच में। तो लगभग आज के मैच में भी आपको अगर बांग्लादेश की टीम पहले बैटिंग करती है दोस्तों तो आपको स्कोर यहां पर देखने को मिल सकता है दो सौ के करीब या फिर एक सौ सैंतीस के करीब। तो अगर बांग्लादेश की टीम पहले बैटिंग करेगी तो ओपनिंग बैट्समैन को हम हम ड्रॉप करके चलेंगे, लेकिन कौन से खिलाड़ी को ट्राई करेंगे जो हमें ग्रैंड लीग टीम में ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी देखने को मिलेगा, वो आपको दोस्तों वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। उससे पहले हेड टू हेड के रिकॉर्ड के ऊपर नजर मारते हैं दोस्तों, जो लास्ट के दस मुकाबले इन दोनों टीमों के बीच में हुए हैं, यहां पर आप देखो हेड टू हेड में दोस्तों नौ मुकाबले न्यूजीलैंड की टीम ने जीत रखे हैं, ओनली एक मैच बांग्लादेश की टीम ने यहां पर विन किया है और रिसेंट में बांग्लादेश की टीम मैच को हार के आ रही है और न्यूजीलैंड की टीम रिसेंट में मैच को विन करके आ रही है। ये दोस्तों आपको रिसेंट रिकॉर्ड देखने को मिल जाएगा। लगभग आज का मैच भी न्यूजीलैंड की टीम विन करने वाली है, क्योंकि इनके पास बैटिंग लाइनअप भी बढ़िया है, ऑलराउंडर भी बढ़िया है दोस्तों इनके पास, और बॉलिंग सेक्शन तो गजब का है, वो कि मैं आपको अभी दिखाने वाला हूं कि इनका फाइनल लाइनअप आपको क्या देखने को मिलेगा। अगर बात करें दोस्तों इनकी फाइनल प्लेइंग इलेवन के बारे में और इंपॉर्टेंट खिलाड़ियों की, तो यहां पर आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट खिलाड़ी मिलेंगे। कैप्टन वाइस कैप्टन आपको सेफ मिल जाएंगे। जैसे कैप्टन आज के मैच में रविंद्रा को ट्राई कर सकते हो, इस पिच पर बढ़िया स्पिन होगी दोस्तों और इस खिलाड़ी को लगभग दो से तीन विकेटें आपको देखने को मिल जाएगी। प्लस में दोस्तों आपको नंबर तीन पे बैटिंग करते हुए नजर आएगा, तो कैप्टन आपका यही खिलाड़ी होना चाहिए। फिर आपको डेविड कॉनवे को आप वॉइस कैप्टन लगा सकते हो। ये आपके कैप्टन वॉइस कैप्टनसी तो ग्रैंड लीग टीम में सेफ हो गए। आपके दो खिलाड़ी जी एल team में ड्रीम टीम में आ गए, प्लस में आपका जो फिफ्टी परसेंट काम है कैप्टन वॉइस कैप्टनसी का वो भी दोस्तों सेलेक्ट हो गया। काम बचा है हमारा फिफ्टी परसेंट, जो कि हमें यहां पर ड्रीम टीम में पिक करने पड़ेंगे दोस्तों खिलाड़ी नौ। तो नौ खिलाड़ियों की बात करें तो एक खिलाड़ी आपका बन जाता है ट्रेंट बोल्ट, तो यहां पर आपके बचे आठ खिलाड़ी। फिर आपका एक मार्ट हेनरी बनता है, फिर दोस्तों यहां पर बचे हमारे सात खिलाड़ी, फिर मिचेल सेंटनर बन जाएगा, फिर यहां पर दोस्तों हमारे बने छह खिलाड़ी। एक दोस्तों यहां पर हम डैनियल मिचेल को ट्राई करेंगे और यहां पर will Yong को। तो यहां पर दोस्तों हमारे अब बचे चार खिलाड़ी जो कि हम लेके चलेंगे बांग्लादेश की टीम के। अगर इनकी फाइनल प्लेइंग इलेवन के बारे में बात करें तो डेविड कॉनवे और will Young, Ravindra, Daniel Mitchell, फिर आपको Latham, Glenn Phillips, Mark Chapman और दोस्तों Mitchell Santner, Matt Henry, Trent Boult और लोकी फर्गूसन। ये आपको फाइनली न्यूजीलैंड की प्लेइंग इलेवन देखने को मिल जाएगी। अगर बात करें इनके प्लेयर परफॉर्मेंस के बारे में, यहां पर देखो दोस्तों ट्रेंट यहां पर सॉरी डेविड कॉनवे का रिसेंट परफॉर्मेंस, रिसेंट में बत्तीस रन, फिर एक सौ बावन रन नाबाद। अगर तीन मैच हेड टू हेड के देखें दोस्तों तो पिचहत्तर की एवरेज स्कोर है, काफी बढ़िया हेड टू हेड में रिकॉर्ड रहता है दोस्तों। सी वी सी के लिए सबसे बढ़िया आपके लिए ऑप्शन रहेंगे डेविड कॉनवे। Will Young आज के मैच में ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी है, क्योंकि पिछले मैच में भी सत्तर रन बना के आ रहा है दोस्तों। अगर ये खिलाड़ी चलता है तो आपको सत्तर पिचहत्तर रन आपको बना के दे सकता है। यहां पर फिर एक मैच में आपको सत्तर रन देखने को मिलेंगे, फिर यहां पर एक मैच में अट्ठावन रन है। पांच मैच हेड टू हेड के खेले हुए हैं, पैंतीस की एवरेज स्कोर से एक सौ चालीस रन है। ये दोस्तों आपको तीस पैंतीस रन आपको आराम से निकाल के दे सकता है। ग्रैंड लीग टीम में आप ट्राई कर लेना, जो कि हमारा नंबर दो का खिलाड़ी रहेगा। और दोस्तों हेड टू हेड में भी काफी बढ़िया रिकॉर्ड है। दोनों खिलाड़ी को हम आज के मैच में ग्रैंड लीग टीम में ट्राई करने वाले हैं। उसके बाद दोस्तों आपको रविंद्रा देखने को मिलेगा। हेड टू हेड में दोस्तों ओनली तीन मैच खेले हुए हैं, लेकिन तीनों मैचों में फ्लॉप है और इसको रिसेंट परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग सी वी सी ट्राई करना है दोस्तों। रिसेंट में यहां पर देखो एक मैच में अभी रिसेंट में एक सौ तेईस रन नाबाद प्लस में एक विकेट, फिर इक्यावन रन प्लस में एक विकेट। कैप्टनसी के लिए सेफ कैप्टन वॉइस कैप्टनसी रहेगा इस पिच पर। इसका बढ़िया बॉलिंग से परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलेगा दोस्तों। अगर डैरल मिचेल की बात करें, हेड टू हेड में तीन मैचों में एक सौ बारह रन है, लेकिन रिसेंट में अड़तालीस रन है। फिर यहां पर बैटिंग नहीं, फिर चार रन दो विकेट, सत्रह रन जीरो विकेट, फिर यहां पर सत्तावन रन। हेड टू हेड में दोस्तों एक भी विकेट इसके पास नहीं है, लेकिन टोटल तीन मैचों में एक सौ बारह रन इसके पास है। काफी बढ़िया एवरेज स्कोर रहता है दोस्तों। यहां पर हेड टू हेड में बांग्लादेश के खिलाफ ग्रैंड लीग टीम में एक दो टीमों में वॉइस कैप्टनसी भी ट्राई कर सकते हो, लेकिन वॉइस कैप्टनसी आपको तब ट्राई करना है, आपको will Yong को ड्रॉप करके करना है दोस्तों। फिर आपको ये वॉइस कैप्टन होना चाहिए आपकी जी एल team में। उसके बाद दोस्तों आपको देखने को मिलेगा टॉम लोथम, जो रिसेंट में तिरपन रन की पारी खेल के आ रहा है। चौदह मैच हेड टू हेड के खेले हैं, टोटल दोस्तों पांच सौ इकतीस रन है, तिरपन की एवरेज स्कोर से। ग्लेन फिलिप्स की बात करें रिसेंट में यहां पर एक में बहत्तर रन एक विकेट, पच्चीस रन जीरो विकेट, फिर यहां पर दो विकेट देखने को मिलेगी, फिर चार रन प्लस में zero wicket. Head to head venue पे कोई परफॉर्मेंस नहीं है। टॉम लोथम का भी यहां पर वेन्यू पे कोई परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन ग्रैंड लीग में आप विकेट कीपर ऑप्शन में दो विकेट कीपर भी ट्राई कर सकते हो। लेकिन दूसरी तरफ आपको लेटिन दास देखने को मिलेंगे, उसका head to head record check करेंगे दोस्तों, शायद वो खिलाड़ी ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी में आपको देखने को मिल जाए। अभी के लिए हम यहां पर टॉम लोथम को ट्राई करने वाले हैं फाइनली। उसके बाद दोस्तों यहां पर देखने को मिलेगा आपको मार्क चैपमैन, तो जो रिसेंट में एक ही मैच में चालीस रन नाबाद है, लेकिन हर मैच में बैक टू बैक फ्लॉप है, जिसका हेड टू हेड वेन्यू पे कोई रिकॉर्ड नहीं है। अगर बात करें दोस्तों मिचेल सेंटनर की, तो हेड टू हेड में छत्तीस का एवरेज स्कोर है और दोस्तों चौदह विकेटें इसके पास है। रिसेंट में छत्तीस रन नाबाद प्लस में पांच विकेट। आज के मैच में हाई सिलेक्शन है इसका, लेकिन सी वी सी में ट्राई मत करना, एक या दो टीमों में ट्राई कर सकते हो, क्योंकि इस पिच पर इस खिलाड़ी को काफी ज्यादा हेल्प मिलने वाली है। और दोस्तों रिसेंट में भी काफी बढ़िया परफॉर्मेंस करके आ रहा है, उससे पहले वाले मैच में भी दो विकेट लेके आ रहा है। ये वर्ल्ड कप में काफी बढ़िया परफॉर्मेंस करता है दोस्तों, और आज के मैच में भी आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। उसके बाद आपको देखने को मिलेगा मार्ट हेनरी, जो कि दोस्तों बैक टू बैक विकेटें हैं। ट्रेंट बोल्ट के पास चौदह मैच हेड टू हेड में बीस विकेटें हैं।
अगर इसके रिसेंट परफॉर्मेंस की बात करें, रिसेंट में फ्लॉप है। अगर दोस्तों इसको दो ओवर में, स्टार्टिंग के दो ओवर में एक विकेट इसको मिलती है तो फिर आपको जो विकेट देखने को मिलेगी यहां पर देखने को मिलेगी तीन से चार विकेटें। अगर मार्ट हेनरी की बात करें तो इसके पास तो बैक टू बैक विकेटें हैं, आठ मैचों में पंद्रह विकेट इसके नाम है, लेकिन ट्रेंट बोल्ट के पास चौदह मैचों में बीस विकेटें हैं। लेकिन दोनों खिलाड़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे grand league plus small league team में, दोनों को आज के मैच में ट्राई कर सकते हैं। स्मॉल लीग टीम में तो ट्राई करना ही करना है, लेकिन ग्रैंड लीग टीम में भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। उसके बाद आपको देखने को मिलेगा लोकी फर्गुसन, जो कि रिसेंट में फ्लॉप है, फिर एक विकेट, फिर एक विकेट, फिर एक विकेट। हेड टू हेड में नौ मैचों में बारह विकेटें इसके पास है, वेन्यू पे कोई परफॉर्मेंस नहीं है, तो फाइनली आज के मैच में भी हम ड्रॉप करेंगे। लेकिन दोस्तों ये आपको कभी भी ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी देखने को मिल सकता है। अगर दो विकेट निकालता है तो आपको पॉइंट है वो लगभग साठ के करीब पॉइंट मिलते हैं दोस्तों दो विकेटों के, प्लस में उसका रन रेट ये लगा लो कि थोड़ा बहुत आपको ऊपर नीचे देखने को मिलेगा, तो साठ के करीब आपको पॉइंट मिल जाएंगे। और ग्रैंड लीग टीम में अगर साठ पॉइंट अगर मिलते हैं दोस्तों तो हमारी रैंक नंबर एक पे भी आ सकती है, या फिर नंबर दस पे भी आ सकती है, या फिर सौ रैंक पे भी आपको देखने को मिल जाएगी। तो इस खिलाड़ी को भी एक दो टीमों में ट्राई कर लेना, क्योंकि आज का मैच न्यूजीलैंड की टीम विन करने वाली है, ये कंफर्म है दोस्तों। अगर बात करें इनके बेंच प्लेयरों की, तो आपको यहां पर बेंच प्लेयर में केन विलियमसन, जिम्मी निशम और यहां पर सोडी और टीम साउदी। अगर दोस्तों यहां पर इस सोडी खेलता है तो ये आपके लिए हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट होगा। चार मैचों में आठ विकेटें इसके पास है और इस पिच पर काफी ज्यादा हेल्प मिलेगी इस खिलाड़ी को। तो फाइनली अगर खेलता है तो ट्राई करके चलना है, लेकिन अभी के लिए हम ड्रॉप कर सकते हैं। केन विलियमसन है, इसने ग्यारह मैचों में बावन की एवरेज स्कोर से चार सौ बाईस रन है हेड टू हेड में। ये आपको न्यूजीलैंड के फाइनली बेंच प्लेयर देखने को मिल जाएंगे। अगर बात करें यहां पर बांग्लादेश की फाइनल प्लेइंग इलेवन के बारे में दोस्तों, तो लेटिन दास प्लस में यहां पर टी हसन, फिर दोस्तों होशन संतो, साकिब अल हसन, मेहंदी हसन मिराज, फिर मुजीब रहीम, फिर दोस्तों यहां पर हरदोय, फिर मेहंदी हसन, तकसीन अहमद, फिर रहमान, फिर यहां पर शोरिफुल इस, इस्लाम। ये आपको फाइनली बांग्लादेश की प्लेइंग इलेवन देखने को मिलेगी। लेकिन इंपॉर्टेंट खिलाड़ी की बात करें दोस्तों, तो यहां पर जो मुझे लगता है आज के मैच में इंपॉर्टेंट खिलाड़ी यहां पर एक तो आपके लिए रहीम आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। नंबर दो का ऑप्शन बनता है दोस्तों मेहंदी हसन, प्लस में यहां पर लगभग यहां पर मेहंदी हसन मिराज को ट्राई करना दोस्तों। ये लगभग चांसेस है कि ये आपको ग्रैंड लीग टीम में ड्रीम टीम में मिलेगा, क्योंकि इन दोनों खिलाड़ी की बात करें दोस्तों तो दोनों को इस पिच पर काफी ज्यादा हेल्प मिलेगी। अगर इन दोनों की बात करें, हर मैच में इस्लाम बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहा है दोस्तों, प्लस में तकसीन अहमद भी हर मैच में एक दो विकेटें निकाल के आ रहा है। लेकिन जो सबसे बड़ा डाउट रहेगा लेटिन दास प्लस में दोस्तों यहां पर साकिब अल हसन, होशन संतो, इन तीनों खिलाड़ियों के ऊपर मुझे डाउट है। एक बार मैं इनका head to head record check कर लेते हैं दोस्तों, उसके बाद डिसाइड करेंगे कि कौन से खिलाड़ी को हम ट्राई कर सकते हैं। अगर लेटिन दास की बात करें, रिसेंट में छिहत्तर रन है, लेकिन हेड टू हेड की बात करें तो आठ मैचों में टोटल उनचास रन है, सात की एवरेज स्कोर से। रिसेंट में दोस्तों बिल्कुल भी परफॉर्मेंस नहीं है, तो मैं फाइनली इसको ड्रॉप करके चलूंगा।
उसके बाद हसन की बात करें, रिसेंट में एक विकेट, फिर पांच रन, सॉरी एक रन, पांच रन, पांच रन, सोलह रन, तीन मैच हेड टू हेड के दस रन टोटल बनाए हैं, इक्कीस की एवरेज स्कोर से इक्कीस रन बनाए हैं दस की एवरेज स्कोर से। तो फाइनली मैं यहां पर दोनों खिलाड़ी को ड्रॉप करने वाला हूं दोस्तों grand league plus small league team में, क्योंकि सामने आपको देखने को मिलेगा ट्रेंट बोल्ट जो कि स्टार्टिंग में उसका एक्सपीरियंस होता है दोस्तों, एक दो विकेट आपको स्टार्टिंग में ही निकालते हुए नजर आएगा। उसके बाद यहां पर होशन संतो जो कि हेड टू हेड में काफी बढ़िया रिकॉर्ड है, इसको मैं फाइनली ट्राई कर सकता हूं क्योंकि रिसेंट में दोस्तों छिहत्तर रन बना के आ रहा है, हेड टू हेड में एक मैच खेला हुआ है, छिहत्तर रन प्लस में रिसेंट में फ्लॉप था, फिर यहां पर उनसठ रन नाबाद है, फिर छिहत्तर रन है, फिर एक सौ चार रन है, फिर नवासी रन है। काफी बढ़िया रिकॉर्ड है। रिसेंट के मैचों की बात करें, अभी रिसेंट में एक मुकाबला फ्लॉप है, लेकिन हेड टू हेड में भी छिहत्तर की एवरेज स्कोर है। साकिब अल हसन की बात करें तो बाईस मैच के हेड टू हेड में और दोस्तों सैंतीस विकेटें इसके पास है। रिसेंट में एक रन एक विकेट, चौदह रन तीन विकेट, अस्सी रन एक विकेट, तीन रन जीरो विकेट, बाईस मैच हेड टू हेड के छह सौ उनतालीस रन है, इकतीस की एवरेज स्कोर से। ग्रैंड लीग टीमों में आप इसको ट्राई कर सकते हो, लेकिन सी वी सी में ट्राई मत करना, क्योंकि दोस्तों आज के मैच में इस खिलाड़ी को इस पिच पर हेल्प भी मिलेगी, लेकिन ये नहीं लगता कि ये बैटिंग से आपको परफॉर्मेंस करके दे सकता है, इसलिए ये आपको एक दो विकेट अगर निकाल के देता है तो आपको ड्रीम टीम में तो देखने को मिल जाएगा, लेकिन ग्रैंड लीग टीम में आप इसको कैप्टन वॉइस कैप्टनसी ट्राई नहीं कर सकते। उसके बाद मेहंदी हसन मिराज दो की दोस्तों रिसेंट में आठ रन जीरो विकेट, सत्तावन रन प्लस में तीन विकेट, तेरह रन एक विकेट, अट्ठाईस run zero wicket, head to head में बिल्कुल फ्लॉप रहता है, आठ मैचों में तिरानवे रन है, तेरह की एवरेज स्कोर से, और लेकिन चार विकेटें इसके पास है। अगर रहीम की बात करें, तीस मैच हेड टू हेड के छह सौ सतहत्तर रन है टोटल, छब्बीस के एवरेज स्कोर से, रिसेंट में इक्यावन रन है, फिर दो रन नाबाद, फिर अठारह रन, फिर उनतीस रन, फिर चौसठ रन। लेकिन ग्रैंड लीग टीम में यहां पर दोनों को ट्राई करके चल सकते हो, क्योंकि आपको यहां पर रहीम फाइनली ड्रीम टीम में देखने को मिल जाएगा, जो कि रिसेंट में लगभग तीस, बाईस, पच्चीस, छब्बीस, उनतालीस, पचास, इक्यावन रन की पारी आपको खेलते हुए नजर आएगा, जो कि इंपॉर्टेंट रहेगा। और दोस्तों मेहंदी हसन मिराज यहां पर रिसेंट में ही एक मैच में फ्लॉप है, लेकिन हर मैच में आपको बैटिंग प्लस बॉलिंग से बढ़िया परफॉर्मेंस करके दे रहा है। लेकिन यहां पर दोनों में से आपको एक ही खिलाड़ी ट्राई करना है। फाइनली अभी के लिए मैं मेहंदी हसन मिराज को ट्राई करूंगा, क्योंकि ये बैटिंग में एक तो ऊपर देखने को मिलेगा, प्लस में कंप्लीटली दस ओवर करवाएगा। उसके बाद हरदोई रिसेंट में उनतालीस रन, तीन मैच हेड टू हेड के टोटल बाईस रन है, फाइनली ड्रॉप करने वाला हूं। मेहंदी हसन की बात करें रिसेंट में दोस्तों चौदह रन चौदह चार विकेटें और तेरह रन जीरो विकेट, यहां पर सत्रह रन तीन विकेट, फिर यहां पर जीरो जीरो विकेट है, छह मैच हेड टू हेड के पांच विकेटें हैं, प्लस में चौवन रन है। ग्रैंड लीग टीम में ये खिलाड़ी आपको ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी देखने को मिल सकता है, क्योंकि पिछले मैच में भी ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी था दोस्तों, चौदह रन प्लस में चार विकेटें इसके पास थी। तो फाइनली मैं यहां पर मेहंदी हसन को ट्राई करने वाला हूं। उसके बाद तकसीन अहमद और दोस्तों यहां पर रहमान की बात करें तो फाइनली यहां पर तकसीन अहमद ने आठ मैचों में आठ विकेटें निकाल रखी है, रहमान ने चौदह मैचों में बीस विकेटें निकाल रखी है। रिसेंट में बैक टू बैक परफॉर्मेंस है, अभी रिसेंट में फ्लॉप था और यहां पर तकसीन अहमद के पास भी बैक टू बैक परफॉर्मेंस है। लेकिन फाइनली यहां पर मैं ड्रॉप करूंगा एक या दो खिलाड़ी दोनों बॉलर को, लेकिन इस्लाम आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि बैक टू बैक विकेटें हैं, एक मैच हेड टू हेड का खेला हुआ है, दो विकेट इसके पास है। अगर न्यूजीलैंड की टीम पहले बैटिंग करेगी दोस्तों तो आपको स्कोर बहुत ज्यादा देखने को मिलेगा, लगभग तीन सौ के करीब आप मान सकते हो, तीन सौ प्लस के करीब स्कोर देखने को मिलेगा फाइनली। तो ये आपको बांग्लादेश के प्लेयर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएंगे। अगर बात करें इनके बेंच प्लेयरों की तो महमदुल्लाह है, नसूम अहमद है और हसन महमूद है दोस्तों, और यहां पर साकिब, ये आपको बेंच प्लेयरों में देखने को मिलेंगे। अगर कोई खेलता है दोस्तों तो फाइनली हम इनका रिसेंट परफॉर्मेंस चेक करके उनको ग्रैंड लीग टीम में ट्राई कर सकते हैं। अगर बात करें फैंटेसी के टॉप पिक खिलाड़ी आज के मैच के तो David Conway captain vice captaincy, Ravindra captain vice captaincy, Mitchell Santner vice captaincy, Matt Henry vice captaincy, plus में दोस्तों यहां पर ट्रेंट बोल्ट को और ऐड कर लेना, इधर साकिब अल हसन, मेहंदी हसन, मेहंदी हसन मिराज और इस्लाम, ये तो फाइनली इंपॉर्टेंट है ही चार खिलाड़ी। यहां पर आपको थोड़ा बहुत चेंजमेंट करना है, जैसे तकसीन अहमद को ऐड कर लेना या फिर दोस्तों एक दो खिलाड़ी ऊपर होशन संतो को ट्राई कर लेना, तो ये आपको फाइनल अपडेट देखने को मिल जाएगी और फैंटेसी के टॉप पिक खिलाड़ी देखने को मिल जाएंगे। अगर बात करें मेरी फाइनल फैंटेसी टीम के बारे में, जिसमें दोस्तों मैंने एक टीम में कैप्टन लगा रखा है डेविड कॉनवे को, वो इस कैप्टनसी लगा रखा है रविंद्रा को। अगर यहां पर बात करें तो Mehidy Hasan Miraz, Mitchell Santner, Shakib Al Hasan, Daryl Mitchell, Will Young, David Conway. नीचे दोस्तों बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो Trent Boult, Taskin Ahmed, Matt Henry और इस्लाम, ये फाइनली मेरी आज की फैंटेसी टीम रहेगी। इधर बात करें दोस्तों तो रविंद्रा को कैप्टनसी, वो इस कैप्टनसी डेविड कॉनवे को, यहां पर लिटन दास को ड्रॉप करके यहां पर आप ट्राई कर सकते हो होशन संतो को। नीचे दोस्तों मेहंदी हसन को रखा है और मिचेल सेंटनर को, ट्रेंट बोल्ट, माट हेनरी, इस्लाम और तकसीन अहमद। ये मेरी आज की फाइनल फैंटेसी टीम रहेगी। और कोई अपडेट आएगी वो आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, फटाफट से ज्वाइन कर लेना दोस्तों। अभी तक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना ताकि आने वाली अपडेट आपको लगातार इस चैनल से मिलती रहे। और टेलीग्राम चैनल आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा दोस्तों, फटाफट से ज्वाइन कर लेना। तो मिलता हूं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।